Ayodhya में Ram Mandir निर्माण को लेकर छिड़े विवाद के बीच अब भगवान राम की सबसे ऊंची प्रतिमा को लेकर भी संग्राम छिड़ गया है। साधु संत समाज भगवान राम की मूर्ति के खिलाफ उतर आया है। Ayodhya के बाद kashi में चल रही तीन दिवसीय dharma sansad में साधु संत समाज ने इस प्रस्ताव को पारित कर दिया कि उन्हें सिर्फ भगवान राम का मंदिर चाहिए, राम की विशाल मूर्ति नहीं। dharma sansad ने इस दौरान Ayodhya में भगवान राम की दो सौ इक्कीस मीटर ऊंची प्रतिमा के फैसले के खिलाफ निंदा प्रस्ताव भी पारित किया। उन्होंने कहा कि भगवान राम हमारे आराध्य देव हैं, उनकी मूर्ति लगाने का फैसला आस्था के खिलाफ है। kashi में चल रही dharma sansad में देश भर से तमाम साधु संत शामिल हुए थे। इस दौरान पूरे दिन Ram Mandir को लेकर तमाम धर्माचार्यों में चर्चा हुई। चर्चा के दौरान आचार्य गौतम ने कहा कि रामलला अब भी टेंट में हैं, ये लाखों भक्तों की भावनाओं का अपमान है। वहीं Ayodhya से आए रसिक पीठाधीश्वर महंत जन्मेजय शरण ने कहा कि देश में सामान्य नागरिकों की तरह भगवान श्री राम को भी न्याय का इंतजार करना पड़ रहा है, इससे ज्यादा दुखद कुछ नहीं हो सकता। आपको बता दें कि चुनाव से पहले देश की राजनीति में Ram Mandir को लेकर सियासत उबाल पर है। केंद्र सरकार पर Ram Mandir के निर्माण का दबाव लगातार बढ़ रहा है। rss समेत कई bjp सांसद और साधु संत समाज अध्यादेश लाकर Ram Mandir का रास्ता साफ करने की मांग कर रहे हैं। तो वहीं दीपावली पर Ayodhya पहुंचे यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ ने ऐलान किया था कि Ayodhya में दुनिया की सबसे ऊंची भगवान राम की मूर्ति बनाई जाएगी। लेकिन अब साधु संत समाज ने साफ कर दिया है कि केंद्र सरकार राम की मूर्ति बनाकर Ram Mandir के निर्माण से बच नहीं सकती। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए हमारे साथ।